हेलो दोस्तों मैं हूँ बैभव और आप पहुच चुके अपने फेबिरेट चैनल बिट्स फॉर बायलोजी पे तो दोस्तों आज बात करेंगे क्लास 12 की चैप्टर नमबर 6 कुई क्रिविजन सिरीज देख रहे हैं हम मॉलिकुलर बेसिस ओफ इनहिरिटेंस का एक बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर बायलोजी का जो कहीं न कहीं सारे चैप्टर से इसका कनेक्शन होता है अगर आपने सेल अच्छे से पढ़ी है तो यह चैप्टर आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा सेल और सेल डिविजन बेसिक रिक्वार्मेंट है इस चैप्टर के लिए और जेनेटिक्स अच्छी खासी आने चाहिए अब तो यह 50 मिनट्स के रिगार्डिंग हम पढ़ेंगे इस पूरे चैप्टर को पूरा तो complete हम एक पूरा synopsis देखेंगे इस चैप्टर का जहां से हमारे questions solve हो जाएं अगर मैं आपको questions के बारे में बताओं तो 2-3 questions इस चैप्टर से पूछे जाते हैं और वो questions कैसे solve होंगे मैं आपको बताओंगा क्योंकि 90 questions हैं हमारे पास 90 questions में से हमें 80 questions ही करना है और बस हमें physics और chemistry पे ज़्यादा focus करना है तो 80 questions तो मैं आपको ऐसे ही solve करा दूँगा आप मेरे पिछले सारे वीडियोज देख लो जितने में पीछे 130 वीडियोज लगभा बने हैं NCRT के जो वीडियो होती है वो सबसे खास वीडियो होती है क्यों खास है? क्योंकि इनमें दो चीज़े होती है एक तो yellow highlighter है yellow highlighter से वो चीज़ों को मैं अन्लाइन करता हूँ जो examों में आने की possibility बनती है बहुत बच्चे पूछते हैं कितने percent आप guarantee लेते हो जो NCRT paper set होती है तो NCRT से ही set होती है तो इतना तो guarantee अप मान कर चलो बिल्खुल अज जहां तक chapter की बात है तो chapter में वही चीज़ें basic होती है जो पिछले 10 सालों में पूछी जाती है वही चीज़े बार-बार कर वही आती concept तो वही पूछा जाता है कोई क्यों आपसे फाल तो concept पूछेगा important concept धी exam में पूछे जाते है तो चलिए अब start करते है हमारे chapter molecular basis of inheritance दो highlighter का use है red highlighter से वो चीज़ें जो पहले exam हों में पूछी जा चुकी है yellow से वो जो exam हों में possibility बनती है तो चलिए start करते हमारे chapter molecular basis of inheritance इसमें जो सबसे पहला important आपका line है वो nucleic acid are polymer of nucleotide बहुत important point मिस जो building block है किसी भी nucleic acid का तो वो nucleotide होते हैं DNA है और RNA ये हमारे genetic material होते हैं तो nucleotide कैसे बने हैं तो बहुत छोटे छोटे चीज़ मिले polynucleotides सब्जाकरिन का formation हुआ अगर nucleotides का अगर हम chemical nature देखें उनमें nitrogen base होते हैं pentose sugar होते हैं और phosphate वगरा, phosphoric acid वगरा होते हैं तो ये देखेंगे हम आगे चलकर इनमें अगर कुछ virus में देखें तो mainly messenger के तोर पे काम करते हैं और कुछ जो RNA होते हैं additional role भी होता है RNA में तो आपको virus में RNA मिलेगा और कुछ additional जो role है adapter के तोर भी काम करते हैं structural काम भी होता है और catalytic molecule भी होता है ये जो 3 term है RNA के बारे में काफ़ी important है याद रखिएगा आपको बीच chapter में समझ में आएगा इसके बारे में अब एक है RNA DNA से RNA का बनना ठीक तो इस process को क्या बोलते है transcription बोलते है अब protein का बनना तो इसको translation बोलते है तो कुछ ऐसे process है इस process के ही बारे में इस chapter में पढ़ना है हमें चलिए आगे आप देखिए इसको इसके बाद हम कुछ DNA की बात करते हैं क्योंकि हमारा जो सबसे important part है वो DNA है तो DNA क्या होता है long polymer of deoxyribonucleotides होता है सबसे important इसकी point यही होती है DNA के बारे में और भी अगर हम बात करें DNA के बारे में तो number of nucleotides से बने हुए है जो pair of nucleotides होता है जिसको हम base pair बोला करते है तो यह भी काफी important point है base pair से regarding इसके बाद कुछ important चीज़े बताई गई है किसमें कितने base pairs मौजूद होंगे जैसे एक bacterial phase है तो उसमें nucleotides के बारे में बताया गया है तो उसमें 5386 nucleotides जो भी value दे रखे हैं याप पर वो अब याद रखेगा human DNA का तो आप से पूछा भी गया है कि human DNA में कितनी value होगी तो human DNA में जो haploid की अगर बात करें तो उसमें 3.3 into 10 to the power 9 base pair होगा अगर यही हम बात करें diploid की जिसमें 2 set of chromosome होगे तो 6.6 into 10 to the power 9 base pair होगा तो इतना आपको simple सा समझ में आना चाहिए जो यहाँ दे रखा है उसके बारे में 3 billion के बारे में दे रखा है कि वो 3 billion base pair उसका है तो यह हम बात करें थे base pair के बारे में कुछ bacteria phase वगरा के बारे में दे रखा है तो वो चीज आप याद रखेगा ठीक है? इसके बाद हम आगे क्यों बढ़ते हैं a structure of polynucleotide chain के बारे में बात की जा रही है इस chapter को जादर detail में नहीं देखेंगे जो चीज़े important है जो पूछी जाती है वही मैं आपको सिर्फ बताऊंगा एक nucleotide है उनके पास 3 compound होती है एक तो nitrogenous base होता है जिसको nitrogen base बोलते है एक pentose sugar होता है जो कि अगर RNA का case है तो ribose होगा DNA का case है तो deoxy ribose होगा simple सी चीज है इसके बार एक phosphate group होता है या phosphoric acid होता है जो DNA को acidic बनाता है आपको पता होना चाहिए DNA एक acidic चीज होता है जो DNA एक acidic substance होता है तो एक पता होना चाहिए आपको जो nucleos में present है ठीक है purine जैसे adenine और guanine या आप simple से याद रखेगा purine है तो adenine है और guanine है pyrimidine है तो जो बड़ा है उसको cut कर दो C for cytosine U for uracil T for thymine simple से चीज है याद रखेगा अब देखिए thymine है तो DNA में present है uracil कहां रहेगा वो RNA में present है तो यह याद रखेगा adenine, guanine, cytosine, thymine और uracil तो हमेशा adenine है तो thymine के साथ bond बनाएगा guanine है तो cytosine के साथ bond बनाएगा thymine है तो DNA का case है अगर RNA का case है तो यहाँ पर uracil हो जाता है बस इतना ही काफी important है याद रखेगा इसको इसके बाद वो आपको लिख रखा है uracil यहाँ पर होगा इसके जगह present इसकी बाद जो nitrogenous base होता है वो generally OH के साथ वो link होता है pentose sugar का जो पहला carbon होता है यह important है आपर structure जब देखीगा उसमें पता चलेगा जो पहला carbon होता है उस पे यह present होता है जो अहाँ पर bonding मनती है वो bonding आपसे पूछा जाएगा वो कौन सी bond होती है तो nitrogenous base plus sugar तो bond बनेगी in glycosidic linkage बनती है nucleoside के formation में और भी दो linkage है यह भी मैं यहीं पर साथ साथ बता देता हूँ nucleoside और plus phosphate के बीज phosphoester linkage का formation होता है और nucleoside और nucleoside में इस dinucleoside है तो phosphoester linkage का formation होता है याद रखेगा phosphate plus hydroxyl group जो sugar का होगा महाँ ester bond का formation होता है जो भी bond से related question पूछे जा सकते थे उसको मैंने एक जगा आपको बता रखा है तो याद रखेगा two sugar of same strand तो phosphoester bond का formation होगा two nucleoside of different strand तो hydrogen bond का formation होगा two nucleoside of a ester bond का formation होगा फिर से सुनिए गए सब चीज़ों को ठीक है हम आगे क्यों बढ़ते है phosphoester linkage मैंने आपको बता दिया है यहाँ पर phospho group का जो linking होगा वो fifth carbon के साथ होगा यहाँ पर linking कोई भी nucleoside है इसके आगे सब कुछ linkage मैंने आपको बता रखा है यहाँ पर यह linkage का यहाँ पर diagram दे रखा है तो diagram अच्छे से देख लीजेगा ठीक है आगे क्यों बढ़ते हैं हम ठीक है अब आपसे question पूछी जाती है किसी भी polynucleotide chain है तो उसकी backbone क्या होती है क्योंकि किसी भी चीज की backbone बहुत ही ज़रूरी है तो sugar है और phosphor होते है जो इसके backbone पूछे जाने की पूरी possibility बनती है एक question याद रखेगा important है इसके बाद RNA है तो RNA में आपको बताए ही ribose उसमें present होता है वहाँ 5-methyl-uracil present होता है जिसको thymine बोला करते है अब DNA के बारे में कुछ important बाते लिखी गई है DNA DNA एक acidic substance होता है thymine जो है thymine ही additional stability देने का काम करता है किसी भी DNA को जैसे एक चीज होता है adenine के साथ thymine का connection होता है double bond guanine का cytosine के साथ triple bond होता है यहाँ पे जो hydrogen bond लगे होते हैं यही helical structure को stability provide करने का काम करते है ठीक है अब DNA के acidic substance है जो nucleus में मिली थी nucleus के अंदर एक pass cell होता है pass cell की जो nucleus थी उसके ही अंदर मिली थी उसमें एक substance देखा गया जिसका नाम था nucleene और उस turn दिया गया nucleic acid नाम था scientist altman और discovery होई थी minister के दोवारा तो यह नाम दिया गया ठीक है वर्ट सुन और क्रीक ने एक model दिया आगे चलकर आप पता होगा DNA का जो model दिया गया double helix model दिया गया वो जो data लिया गया था वो Wilkins और Franklin ने दिया था इसके बाद double helix model आया तो कहीं ने कहीं बहुत scientist के नाम आएंगे तो scientist के नाम इसमें important है एक जगा लिख लिजएगा ठीक है हम आगे क्यों बढ़ते हैं इसके आगे एक पूछा जाता है one of the hallmarks of their proposition क्या था तो दो strands जो होते हैं polynucleotide chain के उनके आज़ पास उनके आपस में pairing होती है यह pairing गजब की है तो यह चीज़ याद रखिएगा pairing गजब की होती है उसके बीच में इसके बाद हम आगे क्यों बढ़ते हैं hallmark आपसे पूछा जाएगा यह चीज important question है बहुत बाद testories में question पूछे जाते है hallmark क्या होता है तो base pairing यही सबसे unique character होता है किसी भी polynucleotide chain का कि base pairing हो पाए जो polynucleotide होते हैं दो strand के उनके बीच base pairing सबसे important चीज़ होती है एक चारगफ का rule दिया गया कि purine equal to pyrimedine का rule दिया गया इसमें बताया गया अडिनीन प्लस गवानी by cytosine plus thymine equal to 1 का value होता है 3 plus 3 by 3 plus 3 6 by 6 तो 1 आगया value direct यह किसी भी aspaces के लिए constant होती है और variable generally vary करता है spaces to aspaces के बेच ठीक है तो याद रखेगा इसके बाद template strand के हम लास्ट में बात करेंगे कुछ salient features दे रखें double helix model के बारे में उसके बारे में हम देखते हैं two political tight chain देखे लिए हमने sugar phosphate के बेच base project inside 5 to 3 end होता है आप जब भी TN का structure देखोगे तो आप देखो कि उसमें 5 to 3 end मिल रहा है जो polarity है और other chain में 3 to 5 end आपको मिल रहा है इसमें bonding मैं आपको बता ही दिया iodine, thymine वगरा के बारे में इसके बाद uniform distance होता है और right handed fashion में आपस में होते हैं ये coiled और जो peach होता है इनका जो distance होता है 2 successive step के बेच 3.4 angostrum होता है यहाँ पर जो nanometer में बात दे रखा है उसके बारे में है और भी चीज़ें इसमें पूछी जाती है एक full turn जो helical strand होता है उसमें कितने step होते हैं 10 step होते हैं यहाँ पर 10 base pair उसमें मौझूद होंगे यहाँ bonding यहाँ देख सकते हैं hydrogen bond यहाँ दे रखा है adenine, thymine है तो double bond है guanine, cytosine है तो triple bond है यहाँ पर, यह चीज़ मैंने आपको बता रखा है इसके बार distance जो दे रखा है यहाँ पर 0.3 nanometer वही चीज़ मैंने बता है distance between two successive states और length of one complete turn अगर आपसे पूछा जाए तो 34 angostrum वो होता है वो 10 base pair उसमें मौझूद होते हैं ठीक है? इसके आगे DNA का length अगर आपसे पूछा जाए DNA का जो length है वो किस चीज़ पर depend करता है तो DNA का जो length है वो mainly depend करेगा nucleotides के number कितने है base pairing कितने की जा रही है तो यह चीज़ यहाँ पर आपसे question पूछा रखा है stability आप समझ चुके हैं hydrogen bond के चलते में लिए compare the structure of purines and paramedines can you find out why the distance between two polynucleotides chain and DNA remains almost constant तो क्यों हो रहा है ऐसा क्योंकि जो complementary base pair है किसी भी purines और paramedines के वो हमेशा double ring आप structure में और यह double होगा generally purines का अगर देखें तो वो double होगा और paramedines का अगर हम देखें तो वो single होता है तो यह आपको पता भी होगा purines में 2 ring होते हैं और paramedines में 1 ring होता है इसके बाद एक crick क्या आती है model बार बार पूछा जाता है यह चीज crick ने propose क्या था central dogma आप से पूछा जाता है central dogma है क्या तो information इसमें कैसे flow कर रही है तो DNA से RNA में RNA से protein में तो DNA से जो RNA बना that is process is called transcription और RNA से जो protein बना that process is called translation और DNA से DNA का बना that is replication यह simple सा यह process आपको यहाँ पर दिखा रखा है इसके बाद question पूछा गया है कि virus में क्या चलता है तो virus में क्या चलेगा यहाँ पर यह बताया गया है viruses में यह reverse चलती है RNA से DNA का इसमें बनना का formation इसमें चल रहा होता है तो essay process को क्या बोलते हैं तो इसका पुल्टा कर दो इसमें था तो reverse transcription कर दो तो यह चीज़ें यहाँ पर बताये रखी है इसके बाद हम आगी cure देखते है packaging of DNA helix यह थोड़ा important part है जो packaging से related है अगर आपने पढ़ी होगी sale bio तो वहाँ पर यह generally अच्छे से पढ़ा जाता है कि कैसे इसमें बिल्कुल packaging का इसमें काम चलता है जिसमें बात करते है ultra structure of chromosome chromosome के भी अंदर जाने के हम कोसिस कर रहे हैं वहीं पर ठीक है अगर मैं आपको एक simple सा line में आप बताऊँ जो histone है ठीक है एक histone है और DNA तो DNA की तो coiling पूरी रहती है और उसको histone protein ही उसको bind किये हुए होता है और histone कितने हैं तो octameris में होते हैं आप समझ सकते हैं एक लंबी सी DNA होती है long size DNA होता है वो एका small area में कैसे accommodate होता है कितने हैं compaction होती है तो compaction का जो unit होता है वो nucleosome होता है ये question आप से पूछा जाता है ठीक है इसके आगे हम और भी बात करें 2.2 meter होता है इसका length compaction mainly कैसे होता है basic protein होते हैं वहाँ पे non histone होते हैं prokaryotes में और histone होते हैं eukaryotes में histone एक basic protein है जो कि set of positively charged होता है और DNA को हम देख सकते हैं DNA negatively charged होता है ठीक है हम आगे की और देखते हैं इसके आगे E line बड़ा important है अब बात आती है histone के बारे में तो histones जो होते हैं basic amino acid होते हैं lysine और argenine होते हैं दोनों के दोनो positive charge carry करते हैं histone octamer में 8 unit molecules होते हैं बहुत सारे हैं उसमें H2A उसमें सामिल है H2B सामिल है H3H4 सामिल है और यह सब दो-दो एक-एक pair में होते हैं तो दो-दो सब हो गए ठीक है? अब negatively charged DNA है वो wrapping किस पे हुआ है उसका positively charged histone पे जो octamer वहाँ पर था वही जाकर एक nucleosome का formation करता है और एक nucleosome है उसमें 200 base pair है DNA के helix के यह आप समझ सकते हैं nucleosome को bits on a string बोला जाता है तो यह चीज़ बताई जा रखी है इसके बारे में यह जो यहाँ लिख भी रखा है bits on a string तो इसके बारे में आप बात की जारे nucleosome के बारे में ठीक है अब कोई भी mammalian cell है यहाँ जो question पूछा रखा है mammalian cell में कितने होंगे total number of nucleosome तो 3.3 into 10 to the power 7 nucleosome इसमें मौझूद होंगे such bits कितने होंगे अगर मैं आपको एक पूरा का पूरा unit दिखाऊं वो कैसे काम कर रहा होता है तो सबसे पहले DNA है आगे मैं दुपड़ा दिखाता हूँ सबसे पहले क्या है DNA DNA से क्या बना nucleosome nucleosome से solenoid solenoid से chromatin fiber chromatin fiber से क्या होगा तो chromatid होगा chromatid से chromosome last तो आपको पता होगा metafase में condensation ये होता है हम पढ़ भी चुके हैं cell division में हम cell level तक सारा कुछ जान चुके है इसके बाद non-histone chromosomal protein के बारे में बात की जाती है ये generally जो chromatin की packaging होती है higher level पे उसमें additional set चाहिए होता है protein का तो उसी को बोला जाता है non-histone chromosomal protein यहाँ पे इसको बोला जाता है तो ये भी काफी important है इसको याद रखिएगा अब आगे बारी आती है u-chromatin और heterochromatin के बारे में तो ये भी बार-बार आपसे पूछा जाता है तो इसके बारे में भी आपको समझना चाहिए सबसे पहले u-chromatin होते क्या है ये बिल्कुल थीन होते है extended होते है loosely होते है light astained part है ये chromatin के genetically more active होते है transcriptically active होते हैं बिल्कुल less histone protein होता है इनमें इतनी बाते थी u-chromatin के बारे में हेट्रो-chromatin थीक होते है cold होते है condensed part होते है dark होते है less active होते है और more histone protein इसमें सामिल होता है तो ये बाते थी u-chromatin और हेट्रो-chromatin के बारे में जो chromatin का हमने part पढ़ा इसके बाद बारी आती है अब यहाँ से में लिए जो chapter है start होता है the search for genetic material जानते हैं हम कई बार question भी पूछा जा चुका है transformation को किस ने खोजा तो transformation को graphite ने खोजा DNA का material में genetic material के लिए सर्च की जा रही है क्या RNA है या DNA है तो DNA stable होता है evidence मिला है हमें 1928 की बात है scientist है graphite discovery चल रही है streptococcus pneumoniae पे या diplocococcus pneumoniae पे pneumococcus जो है उसको हमने culture करवाया दो तरह के हमें part मिलें एक तो smooth sine colony मिल रहा है और एक rough colony मिल रहा है जो smooth है हमने उसको S बोला जो rough है हमने उसको R बोला जो smooth है वो capsulated है मिस mucus और polysecride की coating है उसमें मिस वो virulent है मिस वो pathogenic है और जो rough है वो non capsulated है non virulent है non pathogenic है मिस disease का उच नहीं करेगा सबसे पहले बात की जा रही है यहाँ पर चूहे की example जा रही है चलो एक ASA strain लिया गया जो virulent था जो pathogenic था बताओ किसी भी चूहे में डालेंगे चूहा मरेगा तो mice will die इसके बाद ASA strain जो की rough colony था जो की non virulent था इसको injection दिया गया mice में तो चूहा जो था वो जिंदा रह गया क्योंकि वो non pathogenic था ठीक है इसके बाद क्या हुआ और आगे कोच चीज़ें चली है ASA strain सिर्फ simple सा लिया गया तो वो चीज़ें मैं आपको बता दी ASA strain को heat-killed किया गया ASA strain क्या था पैथोजेनिक था अब इसको mice में inject किया गया चूहा फिर भी जिंदा रह गया ASA strain heat-killed plus RS to live इसको mice में inject किया गया चूहा मर गया अटप्सी किया गया तो live S type उसमें मिल गया S type virulent था पैथोजेनिक था उसमें जिन्दा रहा गया था इस ताइप इसलिए चूहा मर गया था ठीक है यह याद रुखेगा अब ठीक है इतनी बाते तो हम जान चुके ठीक है तो अब कन्कलूजन क्या आता है इसके बाद कन्कलूजन यह आता है Griffith ने conclusion दिया कुछ ऐसा transforming principle था जो कि heat killed S-a-strain में जो कि live R-a-strain को transform कर दिया S-a-strain में करकर क्यों ऐसा हुआ क्योंकि genetic materials का transfer हुआ है तो इससे यही बात पता चलती है और एक और लाइन biochemical nature of genetic material was not defined from his experiment क्योंकि genetic material कैसा nature का है यह कहां experiment में पता चला तो इसके बारे में इसमें बात नहीं की गई तो क्यों ना हम देखें कैसा होता है biochemical nature तो चलिए आगे देखते हैं biochemical characterization of transforming principle इसके बारे में तीन scientist आए Avery, Macleod और Macarty firstly prove किया इन्होंने कि genetic material जो होता है वो DNA होता है ठीक है? Avery, Macleod और Macarty इन्होंने ही बताया कि DNA जो होता है वो hereditary material होता है ठीक है? इसमें कुछ चीज़ें सामिल थी जैसे कि एक था protease एक था RNAs और एक था DNAs ठीक है? तीन चीज़ें इसमें सामिल थी क्या किया गया? protease और RNAs जो होता है वो transformation को affect नहीं करता है लेकिन जो DNAs था जो DNAs था वो transforming substance था जो कि transformation को रोकने में काम आ रहा था दो तरह की चीज़ें होती हैं मैं आपको बता दू यहाँ पे अगर सिर्फ हमने बोला DNAs DNA में S लगाया सिर्फ हमने तो मिस बहुत सारे DNA है अगर DNAs लिखा हमने जो यहाँ लिख रखा है DNAs मिस DNA digestive enzyme है यहीं बच्चे confuse होते हैं ठीक है यहाँ तक आपको समझ में आ चुका होगा तो जो basic सी बाते थी वो हमने यहाँ कर ली है इसके आगे हम बढ़ते हैं genetic material जो होता है वो DNA होता है कहते हैं ऐसा एक unequivocal मेंसे एक final proof देने का काम किया हर सेंट चेज ने कि DNA एक genetic material जो है वो experiment से आया bacteria phase पे experiment चल रही थी यह experiment में simple सा experiment है ज़्यादा detail में मैं नहीं जाओंगा यह simple सा experiment है एक phosphorus लिया गया उसका 32 लिया गया और sulfur का जो लिया गया वो 35 लिया गया यह दो तरह के यहाँ पे isotope लिये गया है 32 और 35 यहाँ पे लिया गया है इसके बाद क्या किया गया isotope तो लिया गया यहाँ पे radioactive phosphorus लिया गया ठीक है अब जो phosphorus 32 था इसमें DNA और sulfur जो था इसमें protein capsule इसमें क्या किया गया virus से उसको bacteria में pass कराया गया तो देखा कि हाँ पास हो रहा है इसमें 3 process सामिल थे यह पहले infection करवाया गया फिर blending करवाया गया फिर centrifugation कराया गया तो इससे यह साफ पता चलता है कि हाँ यह transfer तो होता है तो एक experiment ठोड़ा लंबा है related कोई question पूछे नहीं जाते है जो मैंने बात बताई है वही चीज़ है important है इसमें 3 process याद रखेगा ध्यान में infection, blending और centrifugation ठीक है हम आगे क्यों बढ़ते है हर से चेज experiment उन्हों नहीं दिया था इसके बाद RNA जो है वो genetic material है कुछ properties है जो DNA versus RNA में देखे गए तो प्रोपर्टी हमारे लिए important है DNA जो और RNA का जो प्रोपर्टी है इसके बीच में हम देखेंगे मनि DNA versus RNA का batch चल रहा है उसमें देखते हैं क्या कैसे होता है चीक है इसमें RNA genetic material है किसका tobacco mosaic virus में है cubo bacterial phase में है RNA बहुत ही important हम उसके बाद देखेंगे RNA world में कुछ और चीज़े में बताऊँगा इसके बारे में अब देखे कीन चीज़ों में अलग है जैसे एक molecule है हम कैसे कहें कि वो genetic material है कुछ requirement कुछ criteria हमने set कर रखा है पहली चीज self replication होना चाहिए DNA, RNA खुद ही replication करते है क्योंकि हाँ base pairing और complementarity का rule होता है दूसरी चीज chemically और unstructurally unstable होना चाहिए DNA के पास है DNA chemically less reactive होता है unstructurally more stable होता है और genetic information को store करने का भी काम करता है तीसरा चीज यह 2018 में कोश्चन आई है तीसरा चीज mutation slow change होना चाहिए बिल्कुल इसमे DNA में होता है ऐसा ठीक है और चौता चीज Mendelian expression को वो follow करे वो RNA करता है तो कुछ ऐसे character यहाँ पर थे सामिल जिसमें वो बताया गया देखिए RNA जो होता है वो बिल्कुल single stranded होता है labile होता है easily degradable होता है first genetic material तो यही था आज भी लोग मानते यही है कि first genetic material यही है बिल्कुल सही है अब single stranded होता है ठीक है जो structure होता है RNA का fundamentally वो same होता है as DNA पहली चीज RNA में ribos sugar होता है आप जानते ही है thiamine इसमें बिल्कुल absent होता है यहाँ पर uracil होता है laser stable है mostly function करता है यह messenger के तौर पे और directly code करता है protein synthesis को easily express हो जाते है character ठीक है इसके बाद इसी का detail यहाँ पर पूरा दे रखा है तो DNA एक better genetic material होता है क्योंकि ज़्यादा चीज़े जो हमने अच्छी देखी है वो DNA में ही देखी है हमने और RNA का type भी पढ़ेंगे हम लोग आगे ठीक है हम आगे क्यों बढ़ते है अब इसमें आता है जो topic का नाम है वो RNA world है तो RNA हम जानते है first genetic material है RNA catalyst के तौर पे काम करता है catalytic molecule होता है जैसे ribozyme non-proteinicious होते है और catalytic molecule क्यों है क्योंकि reactive होता है यह unstable होता है mutation बहुत ही fast rate पर चल रहा है जैसे virus में आप देख सकते है virus का RNA genome ठीक है इसके बाद बारी आती है replication के बारे में जितना अभी हम लोग पढ़ चुके हैं जो भी चीज़े important थी मैंने आपको पूरा बता चुका है और इसके बाद हम बारी आती है replication के बारे में कि अब यह replication कैसे चलेगा ठीक है अब DNA का replication है आप तो पढ़े होंगे replication कहां चलता है तो replication S phase में चलता है बार बार याद मैं दिलाता हूँ आपको एक semi conservative process है कि identical copy बने जो double standard DNA है उसका identical copy बने जो existing DNA था उससे इसके लिए क्या किया जाता है सबसे पहले existing DNA है मेरे पास ठीक है उसके बाद template थियार किया जाएगा उसका बिल्कुश साचा template जब भी मैं बोलूँ तो साचा अब याद रखना template थियार किया जाएगा new DNA strand का parental strand से उसका फिर formation किया जाता है तो यह ऐसे पुरा process यह चलता है इसी में आपको आगे चलकर बताया गया semi conservative mode of DNA replication इसमें कुछ experimental proof देने की कोशिस की गई साइंटिस्टों के दौरा इसमें जो साइंटिस्ट पहले आप से अगर पूछा जाए semi conservative mode of DNA replication किस ने दिया तो propose तो किया था पहले Watson और Crack ने लेकिन प्रूफ करकर दिखाया मैं Salcin और Astal ने Ecoli पे experiment चली 1958 में और Taylor ने किया VCF आवा पे मैं Salcin और Astal ने Ecoli पे और Taylor ने किया VCF आवा पे इसमें radioactive thymidine का use किया गया था ठीक है इसके बाद हम आगे की और बढ़ते हैं यही आपको मैंने बताया इसमें जो चीजें सामिल थी ओ चीजें मैं direct बता रहा हूँ आपको heavy DNA और normal DNA दो तरग DNA हो गया heavy DNA और normal DNA दोनों को separate किससे किया गया एक method था जिसका नाम था centrifugation cgm chloride में cgm chloride density gradient होता है तो radioactive isotope जो थे वो से separate नहीं हो पाए इसमें आप next आगे बढ़ते हैं ecoli के बारे में एक important line यहाँ पर यही चीजें यहाँ पर experiment की गई हैं आपस experiment कोई नहीं पूछने जा रहा कैसे experiment किया गया जो में इन बाते में जो मैं बता रहा हूँ वो एक्जामों में पूछी जाती है इसके बाद हम आगे क्यों बढ़ते हैं ecoli हर एक 20 minute में divide करता है mainly अगर actual बात मैं बता हूँ तो हर एक 18 minute में divide करता है अगर actual data अब देखो तो इसके बाद हम आगे क्यों बढ़ते हैं मैं आपको बताया है जो Taylor ने discovery किया है वो Vishya Fava पर discovery किया है उनके कुछ collects भी इसके साथ सामिल थे जोनों ने discovery ऐसा की है ठीक है 1958 की वो बात है जो यह किया गया question पूछा गया है आपसे याद रखिएगा next हम आगे बढ़ते हैं machinery and enzymes यह for DNA replication के बारे में बात की जा रही है Ecoli में sets of enzymes मौझूद होते हैं अब जो next question पूछा जाएगा आपसे main enzyme of replication direct DNA dependent DNA polymerase आपका आएगा direct ठीक है काम कहां होता है DNA template को use किया जाता है polymerization जो किया जाता है deoxy nucleotide का उसके लिए और generally reaction को catalyze करने का काम आता है और reaction बहुत यच्छे accuracy के साथ चल सके इसके लिए और कोई भी mistake replication के दौरान होता है तो mutation cause होता है तो आपको पता ही होगा अगर हम energetically देखें तो replication एक बहुत expensive process है यह याद रखिएगा इसमें जो चीज़ें सामिल होती है वो चीज़ें में बता रहा हूँ यहाँ पे deoxy ribonucleoside triphosphate दो purpose इनका बिल्कुल होता है पहला function कि as a substrate के तोर पे काम कर सके दूसरा इनका function होता है यह जो polymerization जो reaction चलने वाला है उसमें energy तो provide कर सके तो जो deoxy ribonucleoside triphosphate जो है उसमें terminal phosphate जो होता है उसमें high energy होता है जो कि as a ATP काम करता है ठीक है तो यहाँ जो भी चीज़ें important थे मैंने आपको बता रखा है तो काफी important paragraph है याद रखिए का question आने के पूरी probability बनती है ठीक है इसके बाद हम आगे क्यों बढ़ते है अगर देखिए DNA जो molecule है अगर वो अगर लंबे होते जा रहे है तो दो strand को separate नहीं किया जा सकता है उनके पूरे entire length में क्यूंकि high energy requirement है अब जो replication होगा तो replication occurs generally होता जो है वो small opening of DNA helix के लिए होता replication forka में इस्तमाल कर सकते है ठीक है अब DNA dependent जो था DNA dependent DNA जो polymerase है वो catalyze करेगा किसको जो polymerization reaction जो चल रहा है उसको बस एक direction में वो direction आपको याद रखना है 5 into 3 end जाएगा अब एक strand जो है replication का जो continuous चल रहा है जिसको हम leading strand बोलते है वो 3 to 5 end में जाएगा और जो other strand है replication में जो रहा है discontinuous है जिसको हम आगे चल का नाम बोलेंगे ओका जाकी fragment ओका जाकी fragment जो होगा वो 5 end से 3 end जाएगा तो आपको समझ में आ रहा होगा उपर वाला जो है वो leading strand है नीचे वाला जो है वो lagging strand होता है continuous और discontinuous की बाद हम कर चुके यहाँ पे यहाँ एक DNA ligase होता है जो discontinuous fragment है वो आगे जब जुडेंगे तो DNA ligase से जाकर वो जुडते हैं तो यह याद रखिएगा और simple सा चीज औरी ठीक है इसको vector ने prove किया था वैसा region जहां replication starts होता है Ecoli में उसको बोलते हैं औरी origin of replication simple से चीज है अगर cell division में failure होई DNA replication के बाद तो वो polyploidy में जाकर convert हो जाएगा जिसको chromosomal anomaly बोलते हैं ठीक है याद रखिएगा बहुत सारे चीज़े मैं बता रहा हूँ यहाँ पे यह भी मैंने आपको line बता दिया the vector provides the origin of replication provide किया गया था vector के द्वारा ठीक है इसके बाद हम आगे क्यों बढ़ते हैं अब यह मैं अगर जरा process बता हूँ आपको तब आपको simple से समझ में आएगा सबसे पहले क्या किया गया यह आप diagram भी आपर देख सकते हैं आपको जो main चीज़े हैं वो मैं बता रहा हूँ सबसे पहले क्या किया गया activation किया गया deoxyribonucleotide का बिल्कुल सही है इसके बाद DNA जो helix था उसको हमने unwinding कर दिया बिल्कुल ठीक unwinding भी हो चुकी है अब replication fork का formation हो गया है यह आप replication fork देख सकते हैं formation हो चुका है अब primase एक enzyme होगा जो कि इसका initiation कर देगा अब DNA का synthesis बिल्कुल तयार हो रहा है अब proof reading और DNA repairing दोनों चाहिए तो इसके लिए जरुवत होता है पहले number पे helicase का जो कि unwinding का का काम करे दूसरा होता है SSBP का जो कि requiring में prevent करता है तीसरा topo isomerase का जो कि again rejoin कर दे और जो tension उसके बीच create हुआ है उसको हटाने का यहाँ पे काम होता है जो भी चीज़ important है वो मैंने आपको बता रखे हैं इसके बाद बारी आती है transcription के बारे में जहाँ primase और RNA polymerase का roll होता है that is now transcription के बारे में बात आती है इसमें generally क्या होता है DNA को RNA में बदलना mainly genetic information जो है उसको copy हमने कर लिया एक strand को DNA से RNA में हमने change कर लिया किस principle पे based up से यह पूछा जाता है तो complimentary का जो हमने DNA के main principle देखे थी इसको पूरा government का इसके हम आगे बात करते है पूरा है प्रोमोटर सामिल होते है structural gene होते है और Terminator होते हैं Promoter जो होगा वो 5th इंड पे होगा Terminator जो होगा वो 3rd इंड पे होगा Promoter है Manly Presence किसीज को define करेगा Template और Coding a Strand के बारे में यह आपा Stream होता है Promoter और जो Terminator होगा वो Donner Stream में चला जाएगा 3 रिजन इसके होते हैं काफी important यह मैंने आपको इंजाइम बता दिया है DNA Dependent RNA Polymerase यह इंजाइम आपको यहाँ पे काम करेगा इसके बाद Template a Strand और Coding a Strand के बारे में बात की जाती है सबसे पहले बारी आती है Coding a Strand के बारे में मैं आपको बताऊ Coding a Strand को Sensor a Strand भी बोलते हैं reference point के जैसा काम करता है यह किसी भी चीज के लिए Coding करने का काम नहीं करता है नाम है सिर्फ Coding does not code for anything याद रखेगा जो Template a Strand है इसी का तो काम होता है में लिए तो Non Coding होता है यह Antisense होता है 3 to 5 in Polarity पे बिलकुल यह काम करेगा Only 5 to 3 direction में यहाँ पे जनरली काम चल रहा होता है तो DNA dependent RNA polymerase जनरली transcription process को continue करेगा आगे चल कर तो में लिए इसका काम यह होता है बैक्टिरिया वगरा में यह जनरली होता है ठीक है अब आगे क्यों बढ़ते हैं अब जैसा कि यहाँ डिग्राम में भी देख सकते हैं बलेट अस्ट्रेंड और कोडिक अस्ट्रेंड के बारे में यहाँ बता रखा है ठामिनेटर यहाँ पे देख रखा है ठामिनेटर जोकी 3 knots होगा आपके यहाँ धोना चाहिए डॉन के तरफ चलेगा process और लो promoter है वहाँ पर चलेगा ट्रांस्ट इभिंग जो है यहां से स्टार्ट हो गिने का काम होगा यहां से किस आप मनें जह सामील पोता है यह सेमेंग वात कोडिग करेगा की भी पॉलीपेटाइड के लिए तो जा यही चीज़ें डिरेक्ट पुछी जाती है, नेक्स बारी आती है, एक्जॉन के बारे में, एक्जॉन क्या होते है, कोडिंग सेक्वेंस ये एक्सप्रेस सेक्वेंस आर डिफान एक्जॉन कहां है होगे, जनरली जब मैच्उर या प्रोजिस्ट आरे ने होगा, यह इन्टरशेप्टेट के जाते हैं, इन ट्रॉन के इंटर्वेंग इसको बूला है, कभी पेमेच्उर या प्रोजिस्ट आरेन कि यही होता है जो 80 परसेंट जो सेल्स का टोटल आरेने होता है वो यही होता है मोस्ट अबंडन्ट यही होता है और आरेने होता है इसमें तीन प्रोसेस यहां पर चल रहा है यह सबसे पहले काम चलेगा वो इनिशियेशन के बार में आप बात की जाएगा जो सबसे पहले हैं, इनिशियेशन जहां से ट्रांस्क्रिप्शन अस्टार्ट होगा, जहां से RNA-pollis देज आकर जोड़ने का काम करता है, इसके बाद है, इलोंगेशन के वारे में, तो इलोंगेशन के वारे में बात चलेगी, फिल्ट ट्रांस्क्रिप्शन रुख जाएगा इनिशियेशन है अब कैसे बताओगे इसे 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 बताया जाता है इसके बाद आगे तो होता है वो कौन सा साइट होता है इसको टाटा बॉक्स भी बहुता है जो सिंगमा फेक्टर होता है वो इनिशियेशन करता है इसमें इसे किया यूज़ होंगे निके ट्राइज ट्राइज इस प्रोसेस को आरेने प्लमराइज जो है वो फास्फोर डाइस्टर बॉन्ड जो होगा एड्जेसेंट निकेलोटईड के बीच में उसको एस्टिबलेज करने में काम आता है इसके बढ़ लास्ट है termination जहाँ RNA polymerase है जो terminator side पे जाकर पहुच जाएगा जहाँ जो nascent RNA है वो separate हो जाएगा यहाँ पर DNA template से और termination factor बिल्गुल यहीं पर है तो यहाँ पर row factor है यहाँ पर मिल रहा है termination factor bacteria में transcription और translation generally same compartment में होते हैं और mRNA कोई requirement नहीं होती active होने के उसको ठीक है यहाँ तक जो basic चीज़ें थी elongation, termination, initiation factor, termination factor फिर u-karyotes के बारे में बात करते हैं u-karyotes में generally दो additional complexity यहाँ पर देखने को मिलते हैं u-karyotes में याद रखिए गए चीज़ इसमें at least 3 RNA polymerase में होते हैं, nucleus में मौझूद RNA polymerase, organelles में मौझूद हैं और यहाँ पर बताया जा रहा है, nucleus में RNA polymerase जो first है ठीक है, first के बारे में यहाँ बताया जा रहा है उसमें क्या-क्या चीज़ें सामिल होंगे, आप यह दखिएगा यहाँ आपको इसमें करेगा, तो mRNA synthesis में precursor जो उसका होता है, RNA RNA पुछा गया है, heterogeneous nuclear RNA RNA polymerase 3 की अगर हम बात करें तो mainly TRNA, 5S RNA और Asian RNA इसमें काम रहा है यह पहली चीज़ें और दुछी जो एक्ट्राप्लेक्सिटी है वो दो चीज़ें contain करती है एक जो है और intron जो है, वो expressing sequence है और जो intron है, वो interrupting sequence है वो दोनों काफी important है रखेगा कुछ काम चलेगा, आगे की ओर intron जो होंगे, वो non-functional होते हैं और जो exon होते हैं, वो functional होते हैं ठीक है? इसके बाद a splicing process चलेगा और a splicing process होगा, तो intron और exon होते हैं intron यहां पर आकर जोड जाएगा और इन्ट्रॉन यहां से हड़ाएंगा यहां जोड़ाएंगा चीज नारेने है तो उसको पूलेट जीज आप से पूछता है जब पंक्स्तन जोगों पूछता है तो पूछा जाता था ठीक है? तो इसके नारेने है क्या होता है जब एडनल्टाइट का जो रेसिड्यू है उसको अगर एड किया जा रहा है एचे नारेने के थ्री इंड से जो कि MRN का होगा तो टेंपलेट इंडर्पिंडेंट मैनर में यह जाकर फॉर्मेशन हो जाता है इसके बाद बारियाती है जेनेटिक कोट के बारे में जो एतना हम पढ़ चुके एस सारा point important था अब इसके बाद बारियाती है जेनेटिक कोट के बारे में एक लंबा सा chapter है थोड़ा time लगेगा ही ठीक है अब जेनेटिक कोट के बारे में जल्म देख की ही तो जल्दी इन्होंने ही डिस्कवरी की है genetic code इसमें बताया गया है जो amino acids के जो sequence होता है किसी भी polypeptide chain और nucleotide होता है किसी भी DNA में तो इसको genetic code बोला जाता है generally 4 type के nitrogen basis होते है MRNA में AUGC 20 types amino acids है उनके लिए आगे की ओर हम देखते हैं इसमें हर्गोबिंद खुराना का भी नाम इसमें आता है जो खुराना नाम लिया मैंने निर्णबर्ग मता है और खुराना ठीक है निर्णबर्ग का भी नाम जिकराया है इसमें एक enzyme सामिल होता है जिसका नाम है Savory Oqua Enzyme तो इंजाइम का नाम आप याद रखेंगे enzyme important है ठीक है जिसको RNA polymerase enzyme बोल रहा है polynucleotide phosphorylase इसको बोला जा रहा है वही याँ पे यह सामिल होता है और इसमें देखिए जैसे आपको एक चार्ट पुरा का पुरा बना रखा है अगर genetic code अगर singlet है तो चार कोडोन का formation होगा जो ACGU मेली कोडोन है अगर doublet है तो solar codon का formation होगा अगर triplet है तो 64 codon का formation होगा और more codons than required for 20 amino acids ठीक है इन खुराना जो है artificial उन्होंने synthesize के एक MRNA को ठीक है निरंबर के बारे में उन्हें बात कर लिया है अब कुछ silent features देखते हैं जनेटी कोड के जो अक्षर हाँ पुछे जाते हैं एक्जामों में ठीक है सबसे पहला triplet in nature वो triplet होना चाहिए 61 codon जो होते हैं amino acid के लिए होते हैं तीन codon जो होते हैं अज टॉप codon यहाँ पे होते हैं जिनको nonsense codons भी आगे देखेंगे नेक्स्ट है अन इंबिगोशियस होते हैं और specific नहीं दे रखा है इसमें वो फिछले NCRT में दे रखा था एक codon किसी भी एक amino acid के लिए होता है नेक्स्ट आती है डीजनरेसी एक amino acid वो code किया जाता है एक codon से भी जादा से नेक्स्ट कॉमा लेस होता है कोई punctuation की requirement नहीं होती है जब codon को read किया जाता है MRNA में तो contagious fashion में read किया जाता है कोई punctuation नहीं कोई कॉमा नहीं नेक्स्ट है universality बैक्टिरिया से अगर humans तक में बात कर लें तो genetic code बिल्कुल same होता है कुछ exception है mitochondrial codon, protozoans codon बागरा example UUU ठीक है ये code किसके लिए कर रहा है phenylalanine के लिए next है AUZ और ZUZ AUZ coding करेंगे methionine के लिए और जिसको mate बोला जाता है AUZ काम करते है act as an initiator codon और इसको initiation codon या start codon मुटेशन एक बोल के बारे में देखी है पिछले इसमें principal basis of an initiator चैप्टर है हमारा इसके बाद बारी आती है tRNA इसके बाद आप देखिए इसके बारे में बात कर लिया है frame shift और deletion mutation के बारे में अब बारी आती है tRNA जिसको adapter molecule भी बोला जाता है जो कि genetic code को read करने में काम आता देखी प्रोसेस कितना सांदार यहां पे चल रहा है adapter molecule specific होते हैं हर एक amino acid के लिए 10-15% total RNA का यह होता है soluble RNA होता है जिसको sRNA इसलिए बोला गया है adapter RNA भी इनको बोला जाता है जब protein synthesis का जब time आता है तो यह एक amino acids के carrier के रूप में काम करते हैं दो तरह के model होते हैं एक तो 2D का model होता है और एक 3D का model होता है 2D का model Clover leaf model होता है जो कि हॉले ने दिया था और जो 3D का model जो होता है वो inverted L-sip का model होता है तो दोनों model इसमें important है generally actual structure है वो काफी complicated होता है इनमें 2 तरह के loops सामिल होते हैं मैं लिए 3 तरह के होते हैं hydrogen bond यहाँ पर formation नहीं होता है तो आप इसमें देखीगा कौन-कौन से सामिल है सबसे पहले हम बात करते है attachment loop के बारे में सबसे पहले एक होता है attachment loop आपको मैं समझा दूँ attachment loop इस तरह का बिलकुल होता है इसका काम क्या होता है generally जो TRN है उसको ribosome के larger sub unit के साथ उसको connect करने का काम है फिर recognition एक anti-codone loop होता है इनका काम होता है complementary sequence जो MRN का है उसको यह generally recognize करने के काम आते है फिर DHU loop एक आता है उसका काम क्या होता है जो amino acid synthetase जो है उसको recognition loop भी इसको बूला जाता है यह उस enzyme को recognize करने के काम आता है और यह जो enzyme है कुछ amino acid जो उनका specific type के उसको activate करता है amino acid acceptor end से anti-codone total exit होते है जो end होता है किसी भी loop का वहा specific sequence होते हैं थ्रिनिकलोटाइट के AUG anti-codone है और AUSE codone है ठीक है आगे क्यों बढ़ते हैं इसके बाद यह सब initiator RNA वगरा के बारे में बात की जा रहे हैं आपे कौन किसका initiation करेगा तो उसके बारे में तो आपको मैं पूरा का पूरा यह process बता दूँ यह कैसे process चलता है सबसे पहले translation जो process है उसके बारे में आप जान लो यह polymerization कोई भी amino acid है उसके polymerization का process है कि ताकि polypeptide का वो जाकर formation कर सके उसमें amino acids के जो seconds होते हैं बड़े गजब के होते हैं और सारे किस चीज़ पर determine होंगे mRNA का जो base होता है उसके सारे determine किये जाते हैं जो protein synthesis होता है वो ribosome में होता है जो several ribosome होते हैं अगर single mRNA के साथ जोड़ चुके हैं और एक chain का उन्होंने formation कर दिया इसी चीज़ को polyribosome बोला जाता है तीन बार यह पूछा गया है NEET में NEET आप एम्ट अगर मिला दें तो जो polysem जो होता है ribosome को वही आगे चलकर mRNA का mRNA से protein का formation करता है उसमें step को सामिल है सबसे पहला process activation सबसे पहला process क्या है activation of amino acid आप से process का नाम याद रखना amino acid plus ATP, amino acid, tRNA synthetized बनेगा कोई मतलब नहीं है सबसे पहले activation हुआ amino acid का फिर जो tRNA है तो tRNA का charging हुआ miss tRNA का loading हुआ या कहें तो amino acylation हुआ tRNA का इसके बाद चलेगा translation का process translation में तीन process में लिए involved सबसे पहले होगा polypeptide chain होगा उसका initiation अस्टार्ट होगा उसमें P site होता है A site होता है और E site होता है P site पे peptidal site होता है A site प aminoacyl site होता है E site पे exit site होता है larger suminant P और A site होते है ठीक है पहले तो हुआ polypeptide chain का initiation फिर elongation होता है और then termination होता है यह 3 processes में आपके सामिल है 80 different type के यहाँ पर पाया जाते है protein आप याद रखेगा ribosome के पास तो यह सब कुछ important चीज़ें थी जो आपको यहाँ पर बताई जा रखी है तो यह सब याद रखेगा खुछ-कुछ इसके आगे हम बढ़ते है यह चीज़ important है ribosome catalyst की तरह तो काम करता ही है और bacteria में जो होता है 23S RNA होता है जो कि बहुत ही helpful होता है जो कि ribosome के तौर पे ribosome के तौर पे bacteria में काम करते है peptide bond formation में ठीक है हम आगे क्यों बढ़े है next बारी आती है UTR की important है untranslated region याद रखे का start codon AUG होता है initiator codon untranslated region UTR यह mRNA पर present होता है requirement कब होती है जो translation का process है उसको और भी अच्छा है efficient बना दें उसको यह होती है कहां present होती है five in पे और three in पे दोनों जगा five in पे कम जब start codon के पहले और three in पे कम stop codon के बाद यह दोनों चीज़ याद रखेगा एक एक चीज important है जो बार बार मैं बोल रहा हूँ इसके बाद आती है बारी gene expression के बारे में अब कैसे regulation करोगे आप gene expression का ठीक है आप इसके बारे में सुनिएगा अब हमारे पास 10 minute बिल्कुल बच चुके हैं गौर से ध्यान से बनाए रखें सबसे पहले बारी आती है gene expression में generally होता क्या है polypeptide का formation होगा molecular level पे चीज़ चल रहा होता है इसको बताया गया one gene, one enzyme hypothesis से bedal or tetum ने दिया था neurose पूरा में भी बात मैं कर चुका हूँ ये letter modified किया गया इसको one gene, one polypeptide hypothesis में इसके according एक gene, एक particular type का ही enzyme का formation करता है prototroph, auxotroph काम का नहीं है regulation जो gene expression का है उसमें दो चीज़ें चलती है on कर दो या off कर दो on से off, off से on, non-constitutive gene इसमें होते हैं, सामिल होते हैं, आपने पढ़ाओगा genetics में, ठीक है, you carot में regulation का जो level है, वो 4 level पर यहां चलता है, पहला है transcription level, जहां पर primary transport का formation हुआ है, इसके बाद processing level है, जहां splicing को regulate किया जाता है, है splicing कुछ दर पहले हमने देखा है तीसरा mRNA का transport किया जाता है nucleus से cytoplasm की हो, होता है translational level, इस चार चीज़ हमारे लिए काफी important है अब वो one gene, one enzyme theory याद रखेगा 1961 की बाद है, दो scientist है, जैकोब और मोनाड उनने off-line motor लेका आए वो 61 में, और कैसे कोई gene action किसी भी इकोलाई में चल रहा है उन्होंने ये बताने की कोसिस की है ठीक है, तो यहाँ से मिल लिए आपका ये start होता है lack of a ron, उसके पहले कुछ बातें और करें कोई भी आप a ron है, किसी भी DNA का part होता है यहीं बच्चे confuse होता है lack of a ron hack है, यह lack of a ron hack है तो an operand is a part of DNA सबसे पहली point ठीक है जो कि single regulated unit की तरह काम करता है जिसके पास एक या एक से ज़्यादा structural gene हो सकते है एक operator gene होता है और एक promoter gene होता है और एक regulator gene होता है regulator gene जो होता है वहाँ पर eye होता है जिसको eye gene बोलते है जिसको inhibitor भी बोला जाता है याद रखिएगा इसके बाद operon दो type के होते है सुनिए गाध्यान से पहला है inducible operon जो कि lac operon होता है lac नाम क्यों पड़ा? क्योंकि lactose है inducer होता है वो substrate है और enzyme वहाँ पर काम करेगा बीटा गलाक्टोसाइडेज नेक्ट होता है repressible operon example है tryptophan operon या TRP operon बोला जाता है में लिए इस चीज़ इंपोर्टेंट है आगे lac operon में जो polycystronic structural gene है उसको कौन regulate करेगा तो common promoter और regulatory gene उसको regulate करने का काम करता है जो कि bacteria में common होता है lac operon जो है वो transcriptionally regulated system है यह बहुत गजब का system बहुत ही cyst system जो इकोलाई में discovery किया जैक अब और मॉनाड ने यह बहुत अच्छी discovery रही science में इसके बार lac operon के बारे में एक regulatory gene होगा और तीन structure gene होते है जो एक regulatory gene होगा वो I gene होगा जो कि inhibitor होगा जो कि code करेगा lac operon के repressure के ठीक है उसमें तीन structure gene होते है Z, Y, A Z अब जो चीज मैं बता रहा हूँ वो important है किसके लिए कौन कर रहा है Z है beta galactosidase enzyme galactose plus glucose next है Y permease enzyme काम करता है जो तीनों gene है जो तीन gene के product है जो lac operon में वो metabolism जो lactose का होना है उसके लिए काफी है important यहाँ पे होते हैं ठीक है आगे क्यों आप कुछ और सुनना अगर कोई off है off को हमें on करना है तो यहाँ पर inducer का का काम कर दो और lactose यहाँ लगा दो बस तयार है बिल्कुल यही काम करेगा lactose से alo lactose बनाना है beta galactosidase यहाँ पर काम कर रहा है ठीक है अब और भी कुछ बातें अगर आप सुनना चाहते है यह आप diagram से बिल्कुल easy वह में इसमें समझ सकते हो अपने पढ़ा भी होगा ख्लासों में ठीक है हम आगे की ओर बढ़ते है इसमें इच ओपरॉन में अगर हर एक ओपरॉन है तो इसमें एक specific operator होता है जो कि lack operator है और एक specific repressure होता है जो कि lack repressure होता है जो real inducer होते है वो allo lactose होते है ठीक है आगे की और हम बढ़ते हैं कुछ-कुछ gene भी इसमें सामिल होते हैं वो भी आप देखिएगा gene जो कौन-कौन से सामिल है सुनीगे जरा गौर से glucose और galactose के लिए inducer absent होते हैं जो कि lactose में होते हैं positive regulation चल रहा है यह हमें higher classes में study करनी है जो gene तो यहाँ पर आपको कुछ बातें बताई गई हैं question आपसे पूछा गया है basic जो चीजे थी मैं आपको यहाँ बता रखा है how long the lack of iron would be expressed in the presence of lactose जब तक वो काम करेगा till the level of glucose remain low in the sale जब तक कि sale में glucose का level कम ना हो जाए उस level तक यह काम करता है एक होता है negative regulation positive regulation मैं आपको बता ही दिया है और negative regulation में जब जस्ट आप उसका opposite कर दो means lack of iron का जो regulation है repressure अगर करने लगे और positive regulation इस level पर study नहीं किया जाती है और यहाँ तक हमारे खत्म हुआ इसके बाद आती है human genome project के बारे में यहाँ से जो question है limited बनते हैं तो आपको direct में question ही बताऊंगा simple सा study of genome को genomics बोला जाता है एक बारी आई HGP के बारे में HGP क्या होता है human genome project एक mega project था जो कि 1990 में launch किया गया था human genome के sequencing के लिए 13 साल का एक project था जिसको department को coordinate करने का काम किया US department ने इसको coordinate करने का काम किया US department of energy ठीक है इसको आगे last में दे रखा है US department of energy के बारे में और ने इस्टन इस्टीट of health complete इसको किया गये 2003 में genetic makeup किसी भी और मिन का तयार किया गया और individual का DNA sequence का बगर का तयार किया गया human जो HGP जो है human genome project एक closely associate है bioinformatics के साथ और goals कह रहा है इसके ठीक है जो 97% जो human का DNA वो non-functional होता है जानकर तजूब होगा आपको वो junk DNA होता है जैसे intron, repetitive DNA, satellite DNA ये सब होते हैं सामिल ठीक है अब goals क्या रहे है HGP के important goals कि हमें human DNA के सारे genes को identify करना है 20 से 25,000 होते हैं ठीक है अब 3 billion जो sequence है chemical based pair का वो कैसे human DNA ने बना है उसको बिल्कुल determine करना था और store करना था में इसे database में ये भी हमारे लिए एक important था और improve करना था data analysis के tool के bioinformatics का development हो सके इसके बाद जो transfer related technology थे जो other sector industry वगरा के उनको भी करना था ये transfer कुछ LC वगरा से related थे ethical, legal, social issues बगर इसमें सामिल थे जो कि इस project से erase होते है ठीक है आपको मैंने बताई दिया कौन इसमें किया था अब इसमें HGP में बहुत सारे non human model organism लिए गये वो organism क्या थे देखिए कि यहाँ यह important है उसमें एक bacteria लिया गया जिसका नाम था हेमोफिलस, influenzae एक isht भी उसमें सामिल था एक cino-rabiditis, elegans एक nemotode भी सामिल था जो कि free living non pathogenic था ठीक है इसके बाद drosophila एक fruit fly भी सामिल था plants, rice और arabidopis सामिल थे जो methods थे HGP में वो दो major approach पे काम कर रहे थे एक तो express sequence tag था जिसको EST बोला जाता है जिसमें सारे genes को identify किया जाता है जो कि RNA बनते हैं जो mRNA के बारे में इसके बाद बारी आती है sequence annotation के बारे में तो sequence annotation एक blind approach था बिल्कुल जिसमें simply sequencing किया जाता था genome के पूरे whole set को जिसमें coding और non-coding sequence मौजूद थे और इसको आगी कुछ इनके function की recording काम किया जाता था sequencing automated DNA sequence से काम किया जाता था जो की method जो था Sanger ने पहले ही बना दिया था amino acid का sequence protein में उस पे एक काम चल रही थी इसमें दो होस्ट लिए गये थे होस्ट काफी important है vectors जो लिए गये थे back और act back जो था bacterial artificial chromosome आगी की और यह आपको मैंने बता ही दिया जो कि Sanger इसमें सामिल थे अब इसमें जो sequence chromosome number one का जो किया गया वो May 2006 में जाकर एक complete हो गया ठीक है अब human के 24 chromosome की इसमें study की गई जिसमें बाया गया 22 autosomes हैं और X-4 by chromosome total 24 होते हैं इसमें सामिल तो 24 chromosome की यहाँ पे जाकर study की गई है इसके बाद कुछ जो silent features रहे है human genome के वो आप से पूछे जाएंगे exam में यह देखिए human genome में 3,164.7 million nucleotide bases सामिल होते हैं average जो gene का size है वो 3000 bases होते हैं largest जो gene हो dystrophin होता है और जो smallest है वो SRY gene होता है जिसको TDF gene भी बुला करते हैं ठीक है dystrophin gene कहा होगा तो X chromosome पे होगा SRY Y chromosome पे total number of gene जो estimate किया गया है वो तो लगवाद 30,000 99.9% जो nucleotide bases होता है वो exactly same होता है सारे लोगों में ठीक है अब जो function है 50% से ज़्यादा gene का discover जो है वो unknown है less than 2% of genome code for protein ये भी आपको जान करता आजूब होगा इसके लावे कई सारे हैं एक आपको ये important है जो chromosome number 1 है उसके पास maximum number of gene है 2968 और जो by chromosome है उसके पास सबसे कम 231 ठीक है इसके बाद बारियात है SNP के बारे में single nucleotide polymorphism 1.4 meter location होता है जहांके सिर्फ single base difference exist करता है ठीक है SNP सिसको बोला जाता है इसके आगे gene library बगर अभी किया गया उत्ते है important नहीं है हमारे लिए application और future challenges भी है नहीं पूछा जाएगा आपसे अब last two topic है हमारा वो बारी आती है DNA fingerprinting जब भी बारी आए DNA fingerprinting Alex Jeffrey का नाम आना चाहिए ठीक है DNA fingerprinting Alex Jeffrey सबसे पहले एक technique है इसमें एक technique होता है जिससे identify किया जाता है किसी भी person को specificity के लिए किसी का बच्चा है या नहीं है तो कैसे पता चलेगा तो DNA fingerprinting से ये पता चलता है ठीक है इसके लिए कुछ test कराए जाते हैं जैसे मैं आपको एक trick देता हूँ snow southern blotting, northern blotting और western blotting तो snow drop up याद कर लो बिल्कुल आपको याद हो जाएगा snow है तो snow किसके लिए तो D के लिए तो D for DNA तो southern blotting DNA के लिए northern blotting RNA के लिए ठीक है और western blotting generally protein के लिए किया जाता है ठीक है तो DNA RNA आपको याद ही हो जाएगा आगे बारी आती है repetitive DNA के बारे में generally इसमें involved होते हैं कुछ identifying difference होते हैं जो कि specific region में DNA sequence में मौझूद होते हैं किसे किया जाता है तो density gradient centrifugation से किया जाता है जो कि वही CSCL इसमें involved होता है repetitive DNA और bulk genomic DNA को इसमें separate करने का काम करते हैं इसके बारी आती है satellite DNA के बारे में जो कि protein का formation नहीं करते base जो complementary pair है AT reach और GC reach होना चाहिए length of segment और number of repetitive units mini satellite और micro satellite दो तरह की चीज़ें होती है mini satellite VNTR बोलते है variable number of tandem repeats 0.1 to 20 के भी का होता है 1160 base pair इसमें मौझूद होते हैं micro satellite जैसे STR बोला गया 4 tandem repeat 2-6 base pair इसमें सामिल होते हैं major peak है bulk genomic DNA के लिए minor peak है repetitive DNA के लिए satellite DNA के लिए ठीक है आगी क्यों बात करते हैं जो satellite DNA है वो high degree of polymorphism को सो करता है question आया हुआ है और DNA fingerprinting का basis भी बिलकुल यही होता है अब जो high degree of polymorphism है क्यों? क्योंकि variation होता है genetic level permutation में इसके बाद जो VNTR होता है किसी भी DNA में वो flank किया जाता है restriction side से इसलिए उसको restricted fragment बोला करते है ठीक है तो आप जानती है DNA fingerprinting paternity testing के लिए किया जाता है generally ठीक है तो polymorphism के बारे में आप समझ चुके हैं evolution हुआ है तो polymorphism बहुत important role होता है VNTR का मैंने अपको full form बता दिया है क्या होता है? अब दिखिए DNA finger of Alex Jeffrey का भी नाव हमने ले लिया है अब कौन से वो process होते हैं जिससे किया जाता है ये fingerprinting में कौन-कौन से M's में आया हुए question है सबसे पहले हमने DNA को isolate कर लिया हमने DNA को digest करवाया restriction endonucleus से enzyme important है आपको biotech में भी आएगा इसके बाद DNA का separation किया गया electrophoresis से इसके बाद transferring किया गया blotting किया गया separated DNA fragments को synthetic membrane से उसमें nitrocylose, nylon बगरा होते हैं southern blotting की जाती है next है hybridization labeled VNTR probe को इसमें इसमें इस्तेवाल किया गया इसके बाद detection करवाया गया hybridized DNA का fragments का autoradiography से autoradiogram जो होता है वो बहुत सारे band देता है different size के exception रहे हैं monozygotic tunes और identical tunes लेकिन जो यह technique है यह forensic science में बड़ा ही important है paternity testing में अगर population और genetic diversity है उसको अगर हमें देखना है तो उसके लिए काफी important होता है जो sensitivity है इस technique की वो दिन बदीन increase होते जा रहा है PCR से polymerized chain reaction से ठीक है तो यह सब basic सी कुछ बातें थी आप यहाँ पर देख सकते हो paternal chromosome और एक तरफ maternal chromosome है और यहाँ पर जो बच्चा है जिसका वो करवाया जा रहा है उसके लिए जो individual B का है तो यहाँ पर यह करवाया जाता है और ऐसे यहाँ पर देखा जाता है इसमें VNTR number of saw tandem repeats वगरा तो यही हमारी basic सी चीजे थी कैसे यह कराया जाता है तो यह हमारा यहाँ पर complete हुआ molecular basis of inheritance यह पूरा का पूरा chapter एक बार NCRT से आप खुद भी पढ़िएगा और एक बार वीडियो को जरूर देखिएगा और लोगों में share कीजिए इस वीडियो को जाद से जाद हमारे चैनल को subscribe करने की कोसिस करें और बार बार हमारे चैनल पर करें क्योंकि वीडियो बहुत सारे हैं सबसे खुबसूरती है इस चैनल की इस पर free ads आते हैं आपको सिर्फ contribute करना है 10 रुपे monthly का contribution है जो कि आपको description box में मिल जाएगा आप वहां से contribute कर सकते हैं और बिना हिचक के ad free channel आप यह देख सकते हैं Bits for biology तो इसी तरह Bits for biology पर बने रहिए बार बार हमारे चैनल पर आने के लिए और हमारे चैनल को देखने के लिए और हमारे वीडियो को सेर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो अल बेस्ट फर यूर एक्साम्स